कोली का विकेट हो या शेल मार्केट पटाक 30 सेकिंड में खबर डाउनलोड कीजे तक क्याव और हम लोग कोई भी मदद नहीं मिलट रही है जैसा आप सभी को पता है रात से ही बंबार्डिंग कर रहा है इवानों के हर सिटी पे बंबार्डिंग कर रहा है हमारी भी शिटी जो इवानों फ्रांकिस है यह वेस्ट यूकरेन में पढ़ती है और यह अब तक की मतलब सेफेश शिटी थी लेकिन रात में इसमें भी बंबार्डिंग हो गया है जो एरपोर्ट का इलाका है इसका उस साइड तो हम सब काफी दहसत में हैं हमारे परिजन है रहे हैं और हमें बार-बार कॉल कर रहे हैं जैसे कि आप सभी को पता है कि रशिया लगातार बंबार्डिंग करते जा रहा है और हम लोग को कोई भी मदद नहीं मिल रही है सरकार से ने कुछ और तो हम आपसे गुजारिश करते हैं कि हमें जल से जल्द यहां से इविक् पुष्व कुमार् और जो अब बीपक्षी पार्टी के नेता हैं तेजस्वी आदो जी उनसे गुजारिश करते हैं कि हम लोग को बिहार के छात्रों को जल्दी से जल्दी निकाला जाए हैं और जो भी चात्र यहां भारतीय चात्र हैं हम सभी की बात करेंगे भारतीय चात्र को भी निकाला जाए सब किसी को क्योंकि यहाँ क्रिटिकल सिचुएशन है कभी भी कुछ भी हो सकता है किसी की जान जा सकती है वो बच्चे काफी दैसत में है जो अभी भी Air India की किराया एर इंडिया भी फ्लाइट लेका आई थी उसका किराया भी इविक्वेशन के नाम पे 60,000 रुपए रखा गया था जो कि एक नॉर्मल बच्चा एफॉर्ड नहीं कर सकता क्योंकि अभी नॉर्मल फ्लाइट यहां भी जो भी होती है वो 20,000 के आसपास में होती है लेकिन एर इ जारी सकी हम लोग यहां से निकाला जाए जल से जल निकाला जाए सर धन्यवाद